अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपको छोटी बच्ची के लिए एक टॉप बनाना सिखाऊंगी जो कि थोड़ा सा फैब्रिक अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप इसकी टॉप बना सकते हैं। इसकी लेंथ जो है वो 23 इंच है, मैंने 24 सिक्स इंच इसे तैयार करना है। तो 5.5 इंच का शोल्डर ये छः साल की बच्ची के लिए है और 5.5 का नीचे को गहराई में। तो ये आप फाइव बाई फाइव का भी कर सकते हैं। तो इसकी मैंने जो है फोर्टीन इंच चेस्ट रखी है तो इसकी फोर्टीन इंच से सीधा इसको इस तरह से कर दूँगी। ये तकरीबन सिक्सटीन इंच टोटल है, इसकी एटीन इंच टोटल इसकी चौड़ाई है फैब्रिक की। तो फोर्टीन इंच मैंने इसकी चेस्ट रखी है। तो ये देख सकते हैं ये इस तरह से। तो इसकी नीचे से मैं आपको चौड़ाई बता देती हूँ कितनी इसकी चौड़ाई है। तो अब यहाँ से टेन इंच पे निशान लगा लूँगी पूरा। टेन इंच पे निशान लगा लूँगी चारों पीसेस को। तो टू, दो इंच चौड़ा और दो इंच गहरा ये पिछला नेक है और आगे को थोड़ा सा बाद में डीप कर दूँगी और बीच में कट लगा दूँगी। तो अब मैं इसको थोड़ा सा डीप करके तो थोड़ा सा डीप करके इसमें कट लगा दूँगी। तकरीबन जहाँ पे दस इंच का फासला है वहाँ तक की मैं कट लगाऊँगी। अब जो ये आर्म होल के पीसेस हैं इनसे जो है ये मैं स्लीव्स, ये देखें ये फिटिंग की ए लाइन फ्रॉक मैंने कटिंग की थी पिछली वीडियो में, तो उसकी फिटिंग से इसी तरह से मैं जो है
मैं जा रहा हूँ। मैं पढ़ना हूँ, मैं बन गया हूँ।
तो ये देखिए इस तरह से स्लीव्स की कटिंग हो जाएगी।
मैं बन गया हूँ।
तो आगे मैं पट्टी लगाकर इसको सेट कर लूँगी।
अलीफ
तो अब मैं ये जो लहदा से फैब्रिक की है उसकी ये जो मैंने फ्रिल्स हैं वो बनाऊंगी और चलें इसकी stitching करते हैं। ये सारी जो पट्टियां हैं इनकी जो है ये देखें इसकी मैं फ्रिल तैयार कर लूँगी। दो तीन पीसीस जोड़ कर तो नीचे फ्रिल लगा दूँगी। ये तकरीबन पाँच इंच चौड़ी हैं। तो चलें या मैं इसकी stitching करती हूँ। अब एक फ़ोल्ड की हुई पट्टी ले लूँगी। तो इसके आगे जो है ये स्लीव्स मैं तैयार करूँगी इस तरह से कि इसके आगे जो एक पट्टी लूँगी जिसकी मैं लंबाई जो है दोनों की बराबर रख लूँगी। ये तकरीबन तीन इंच चौड़ी पट्टी ले रही हूँ मैं। तो इन दोनों की लंबाई जो है ये मैं तकरीबन ग्यारह इंच ले रही हूँ। तो बाकी जो है छोटी छोटी चुनट बना लूँगी।
इस तरह से स्लीव्स को ऊपर को रखूँगी और सेंटर में थोड़ी थोड़ी चुनट बना लूँ। तो अब मैं इसके नीचे पट्टी रखूँगी और दोनों स्लीव्स को इसी तरह से तैयार कर तो सेंटर में इसके मैं चुनट बना लूँगी। तो इसको ऊपर को फोल्ड करके तो ये जो स्लीव्स हैं वो तैयार कर लूँगी। ये स्लीव्स तैयार करके मैं साइड पे रख लूँगी। अब मैं इस तरह से करूँगी कि बटन पट्टी को जितना मैंने कट लगाया है उससे छोटी जो है तकरीबन उतनी नीचे वाला हिस्से की लगा लूँगी। सेंटर में इसको रखूँगी। तो इस तरह से हाफ़ इंच आगे को बढ़ी होगी, एक इंच की और हाफ़ इंच जो है वो फैब्रिक में आएगी। तो इसी तरह से दूसरी साइड पे भी कर दूँगी। तो जितना मैं मैंने फैब्रिक उसमें कट लगाया शर्ट में, उसके नीचे वाला फैब्रिक कटिंग कर लूँगी। तो अब इसको मैं पक्का कर दूँगी यहाँ से। एक बटन बस ऊपर अटैच करूँगी। तो अब मैं इस तरह से करूँगी कि अगले और पिछले हिस्से को जो है वो जिस तरह से हाँ आम हम जो शर्ट स्टिच करते हैं इसी तरह से स्टिच करेंगे। इसकी मैंने कमर से फिटिंग नहीं रखी, बल्कि चेस्ट की फिटिंग से ही ए लाइन कर दिया है, जिससे ये है कि हमारा जो शर्ट है वो जो है बिल्कुल सीधी है। तो अब मैं इसकी कमर पे जो है वो इलास्टिक अटैच करूँगी, लेकिन स्लीव्स लगाने के बाद। और ये आगे सिंपल है तो इसको मैं ज़रा थोड़ी सी स्पीड में दिखा दूँगी। तो अब मैं इस तरह से करूँगी, इसकी स्लीव्स लगा दूँगी। और इसकी फ़िटिंग की सिलाई लगा दूँगी। स्लीव्स के भी ऊपर थोड़ी थोड़ी चुनट आएंगी। अब मैं इसकी मगज़ी लगा दूँगी, जिस तरह से हम आम छोटी बच्ची की फ़्रॉक पे लगाते हैं बड़ी हुई। तो इस तरह से मैं इसकी डबल मगज़ी ही लगाऊंगी।
वन इंच की मगज़ी लेकर उसको इस तरह से फोल्ड करके तो एक पैर की सिलाई में इसको जो है वो लगाऊंगी और मगज़ी को थोड़ा सा खींच कर रखूँगी। अब मैं इसको इस तरह से पीछे को फोल्ड करके तो इसकी सिलाई लगा दूँगी। तो इसको फोल्ड करके इसकी सिलाई लगाने के बाद जो है ये इसकी फ़िटिंग की सिलाई लगाऊंगी। पहले मैंने मगज़ी लगा ली, अब मैं फ़िटिंग की सिलाई लगाऊंगी। अब मैं इसकी फ़िटिंग की सिलाई लगाकर ये आप देख सकते हैं, मैं इसकी फ़िटिंग की सिलाई लगाकर तो इसकी जो कमर पे है वो इलास्टिक लगाऊंगी, छोटी बारीक इलास्टिक। वो जितनी आपको ज़रूरत है उसकी उससे थोड़ी सी ज़्यादा कटिंग कर ले ताकि खींचने से अगर कमी पेशी हो सके तो वो आप पूरी कर सके। अब मैंने इसकी जो कमर से है इसको मैंने बारह इंच तैयार करना है, तो मैं चौदह इंच फोल्ड जो है मसलन अट्ठाईस इंच की ले लूँगी मैं इलास्टिक। तो अब मैं इसकी कमर से इस तरह से फोल्ड करके तो इस्त्री कर लूँगी ताकि ये सारी जो है निशान लग जाए। ये देख सकते हैं मैंने इसकी, ये देखिए इस्त्री की मदद से सारी को फोल्ड करके निशान लगा लिया। बैक साइड से इस तरह से खोलूँगी और आगे और पीछे इकट्ठी ही इलास्टिक लगाऊंगी, इसके इकट्ठी ही इलास्टिक लगा दूंगी खींच कर। तो इलास्टिक जो है वो हमने बारह इंच टोटल तैयार करनी है। तो ये इलास्टिक थोड़ी सी जब हम खींच कर लगाते हैं तो ये खुल भी जाती है, तो इस वजह से आप जो है वो अगर हल्की सी तंग भी हो जाए तो कोई मसला नहीं। इससे ये होगा कि एक आध दफ़ा पहनने से ये खुल जाएगी बाद में, तो इसमें जो ये साइज़ में पूरी हो जाएगी। तो इस तरह से मैं इसको खींच कर लगा दूँगी। ये देखिए एक साइड से मैंने शुरू किया और घूम कर उसी साइड से तो हम इसको फोल्ड करके स्टिच मैंने ऊपर से सारी कर ली हुई है, सिर्फ मैंने इसको फोल्ड करके तो करनी है वो इस्त्री कर लेनी है। इससे फिर अगले और पिछले हिस्से में इकट्ठा ही निशान इक्वली लगेगा। तो अब ऊपर बटन अटैच करूंगी और नीचे छोटी छोटी फ्रिल लगा लूँगी। तो आप चाहें तो इसी तरह से भी आप शॉर्ट जो टॉप है वो इस्तेमाल कर सकते हैं जीन्स वगैरह के साथ। छोटी बच्चियों के इस तरह की टॉप जो है वो जीन्स वगैरह के साथ बहुत खूबसूरत लगती है, तो इस तरह से भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैंने टाइट के साथ इस्तेमाल करनी, इस वजह से इसको मैं नीचे छोटी छोटी फ्रिल भी लगाऊंगी। ये देख सकते हैं इसको छः साल की बच्ची के लिए तैयार किया है, तो बारह इंच की कमर है, ऊपर चौदह इंच की चेस्ट है। तो ये टोटल जो कपड़ा था वो ट्वेंटी इंच चौड़ाई में था। तो अब मैं इसके नीचे जो है फ्रिल लगा दूंगी, छोटी छोटी प्लेट बनाकर तकरीबन पाँच इंच की जो है वो ये मैं फ्रिल लगा दूंगी।
मैं वीडियो अपलोड करूँगी। ये देखिए अंदर इस तरह से इलास्टिक लगाई गई है और टॉप तैयार की है टाइट वगैरह के साथ इस्तेमाल करने के लिए।
ये देख सकते हैं बटन अटैच करने के बाद इसकी फाइनल लुक बहुत ही खूबसूरत सी टॉप तैयार हो चुकी है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये पसंद आई होगी।
बहुत खूबसूरत प्रिंट है, डिसेंट सा।
अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
तो इसको भी ज़रूर इसकी ये देखें इसकी स्लीव्स और इसके जो बाकी सारी cutting stitching इसकी मैं बहुत जल्द अपलोड कर दूँगी।
मेरे फेसबुक पेज को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया है। और मेरी अगली वीडियो आने तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखें, खुश रहें, आबाद रहें, जहाँ भी रहें, अल्लाह हाफिज़।
बाकी सब की जो है मैंने कटिंग stitching जो है वो अपलोड की हुई है। तो ईद आ रही है तो बहुत सारे जो हमारी बहनें हैं वो घर पर स्टिच करती हैं, तो इस वजह से ईद से पहले ये मैंने सारी इस वजह से इकट्ठी दिखा दी हैं कि अगर आपको इनमें से।